स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। तो आज की क्लास में ये इम्पोर्टेंट होने वाला है कि जो अभी तक आप फोन करते थे ऑनलाइन या फिर UFI box से करते थे, ठीक है, तो उसमें से कुछ कंडीशन ऐसी होती हैं जो आप बिना UFI के, बिना किसी ऑनलाइन सपोर्ट के आप उस फोन को जो है आप फ्लैश कर सकते हो, ठीक है, फ्लैश कर सकते हो। जैसे कि हैंग ऑन लोगो की प्रॉब्लम, अगर आपके पास कोई रियलमी का फोन आता है या ओप्पो मोबाइल का फोन आता है और जो हैंग ऑन लोगो होता है, और उस मोबाइल को हमें फ्लैश करने के लिए या तो हमें UFI box की आवश्यकता पड़ती है या फिर हमें किसी से ऑनलाइन करवाना पड़ता है, ठीक है। तो आज हम उसी के बारे में बात करेंगे कि बिना UFI के और बिना ऑनलाइन जाए उसको हम लोग नॉर्मल फ्री टूल से जो भी तरीका है उसका हम लोग करने वाले हैं। कैसे करेंगे तो वो हम आपको इस क्लास में बताएंगे, ठीक है। ओप्पो और रियलमी, ठीक है, और इसको हम लोग जो है सही करेंगे OTA file से। अभी तक आपने नाम नहीं सुना होगा OTA file, ठीक है। OTA file की हेल्प से हम लोग जो है इस मोबाइल को सही कर सकते हैं हैंग ऑन लोगो प्रॉब्लम की, ओप्पो और रियलमी, ठीक है। क्योंकि ओप्पो और रियलमी की अभी इस टाइम पे जो है आईडी बंद चल रही है तो ऑनलाइन भी सेट नहीं हो रहे। जिसके पास UFI पड़ा है तो वो UFI से उसको कर लेता है ISP के या फिर IC निकाल के करके। तो पहले कुछ सुन लीजिए, OTA file जो होती है, OTA file memory card से फ्लैश होता है फोन। उसको क्या करना पड़ता है, OTA file को, ठीक, चाहे तो आप अपने एक कॉपी पे नोट्स बना के लिख सकते हो OTA file. OTA file का मतलब होता है हम मेमोरी कार्ड में उस फाइल को डालकर मोबाइल के अंदर लगा के उसको फ्लैश करते हैं, अपडेट करते हैं। अब ये हमें OTA file कहाँ से मिलेगी, क्योंकि अभी हम लोग गूगल पे वगैरह पे जब सर्च करते हैं फाइल तो हमें OFP format में फाइल मिलती है, ठीक है। तो हमें उन फाइलों की यहाँ पे आवश्यकता नहीं पड़ती है, हमें OTA file की आवश्यकता पड़ेगी। और ये OTA file हमें कैसे मिलेगी वो हम आपको इस क्लास में बताएंगे, कैसे हमको डाउनलोड करनी है, कैसे उस फाइल को हमें इंस्टॉल करना है, ठीक है। फिलहाल मेरे पास अभी यहाँ पर कोई मोबाइल नहीं है, लेकिन तरीका हम पूरा आपको बता देंगे और आप लोग समझ जाएंगे। जिनका अब अभी जिनकी नई क्लास है हुई है एक दो दिन, उनको ये प्रोसेस समझ में नहीं आएगा। जो लोगों का कोर्स कंप्लीट हो गया है या कंप्लीट होने वाला है उनको ये पूरा का पूरा प्रोसेस समझ में आएगा। तो ज्यादा दिमाग पर लोड डालने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो आपको करना क्या है, सिंपल अपने जो है कंप्यूटर स्क्रीन पे आना है, गूगल क्रोम अपने को खोल लेना है। हमको पहले तो फाइल चाहिए होगी, इसके लिए हमें कोई टूल की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, सिर्फ हमें फाइल चाहिए होगी। ओप्पो का अगर कोई मोबाइल अगर आपके पास आता है, ठीक है, तो उसकी हमें OTA file चाहिए। तो आप क्या कर सकते हो, गूगल पे जाना है और यहाँ पे टाइप करना है ओप्पो कलर OS, ठीक है। क्या लिखना है? Oppo colour OS। Note कर लीजिए इस चीज को, ओप्पो कलर OS ये लिखेंगे और इंटर कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आपके सामने लिंक खुल जाएंगे। तो आप क्या करना है, आपको लिंक पे right click, open link new tab, दो लिंक आपको ओपन कर लेना है। अब यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है आपकी जो है सीरीज कौन सी है, कौन सी सीरीज पे है, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे अभी किसी के पास F5 है, F3 है, F9 है, या A series में जो भी आपके पास वो मॉडल नंबर आएगा, ठीक है, वो मॉडल नंबर आपको सिलेक्ट करना है। अब देखो यहाँ पे इसका मॉडल नंबर भी दिया है, ठीक है, ओप्पो F15, और यहाँ पे इसका CPS भी दिया गया है, ठीक है। तो आपको ये वाली जो फाइल है ये डाउनलोड करनी है। जो मॉडल आप सिलेक्ट करेंगे, डाउनलोड पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख लीजिए, यहाँ पे लिखा है OTA, इसको जरूर देखना आपको, OTA file है ये, ठीक है। कितने जीबी की है? 2.62 जो है जीबी की फाइल है ये फाइल आपने डाउनलोड कर लेनी है आपको, ठीक है। तो मेरा नेट स्लो है, बहुत टाइम लगेगा। आपके पास जो भी फोन है उसकी आपको फाइल डाउनलोड करनी है, ये आपको ध्यान रखना है ओप्पो के लिए। अब आपको क्या करना है, जब ये फाइल डाउनलोड हो जाएगी, फाइल डाउनलोड हो जाने के बाद आपको ये फाइल को मेमोरी कार्ड में, आप जो है 16 GB या 32 GB की मेमोरी कार्ड एक ले सकते हो, ठीक है। मेमोरी कार्ड लेने के बाद ये फाइल को आप कॉपी करके डालोगे मेमोरी कार्ड में, ठीक है। मेमोरी कार्ड में डालने के बाद आप क्या करोगे, मोबाइल को ऑफ करोगे, ठीक है। मोबाइल को ऑफ करना है और आपको लेके आना है रिकवरी मोड पे। सबको पता है जो लोग कोर्स सीख चुके हैं रिकवरी मोड पे। जैसे ही आप फोन को रिकवरी मोड पे लाओगे, वहां पे आएगा इंस्टॉल स्टोरेज सिस्टम या टाइप। आप जैसे उस पर क्लिक करोगे आपका फोन अपडेट होना स्टार्ट हो जाएगा और हैंग ऑन लोगों की प्रॉब्लम है वो खत्म हो जाएगी। ये OTA file से आपको करना है, ठीक है। अब जैसे ये था ओप्पो का, अब ऐसे आप रियलमी का भी कर सकते हो। इसके लिए भी आपको यहाँ पे लिखना है रियलमी कलर OS, ठीक है। अब इसमें क्या रियलमी में क्या है कि कुछ जैसे कि अब नेपाल के हैं या बाहर के लोग हैं तो उनके लिए यहाँ पे कंट्री वाइज सिलेक्ट करना पड़ता है, कंट्री वाइज, ठीक है। तो ये ऑटोमेटिक सर्च कर ले रहा है यहाँ पे इंडिया का, तो चलो हम इसी पे क्लिक कर देते हैं। इसमें हर कंट्री की फाइल मिल जाएगी।
और यहाँ पे इसके मॉडल नंबर दिए गए हैं, कौन सा रियलमी का है, जो भी आपके पास मॉडल नंबर है, ये सारे मॉडल नंबर की फ्लैश फाइलें यहाँ पर जो है OTA फाइलें दी गई। आपको इनमें से कोई जो आपका मॉडल नंबर जो भी आपके पास आए, बस शर्त याद रखना प्रॉब्लम यहाँ पे क्या आएगी, किसी किसी फोन में क्या होगा, कुछ मॉडल ऐसे भी हैं रियलमी ओप्पो के जिनमें क्या होता है मेमोरी कार्ड नहीं लगता है, मेमोरी कार्ड नहीं लगता, एक दो मॉडल ऐसे हैं तो उन्हें आप नहीं कर सकते क्योंकि मेमोरी कार्ड उसके अंदर सिस्टम नहीं दिया जाता है, कुछ मॉडल हैं ऐसे। तो आपको ये देखना है कि आपका उस फोन के अंदर मेमोरी कार्ड का सिस्टम है या नहीं, और आप सिंपल मेमोरी कार्ड से इस फोन को फ्लैश कर सकते हो। तो आप ये कोई भी मान लो ये है, अब इसको जैसे आप डाउनलोड पे क्लिक करोगे, अब ये RMX इसका वर्जन दिया गया है और इसका ये मॉडल नंबर दिया गया है। आप अपने हिसाब से आपके पास जो मॉडल नंबर है उसको आप सिलेक्ट कर लो, और आपको फाइल में देखनी है OTA file, OTA जरूर लिखा होना चाहिए, ठीक। और इस फाइल जब ये फाइल डाउनलोड हो जाएगी तो आपको ये वाली फाइल आपको मेमोरी कार्ड में डालना है, फोन को रिकवरी मोड में ले जाना है, और वहां पे ऑप्शन आएगा इंस्टॉल फॉर स्टोरेज, ठीक है, सिलेक्ट कर देना,
इंस्टॉल फ्रॉम स्टोरेज आएगा या इंस्टॉल फ्रॉम SD आएगा।
हाँ SD आएगा, ऐसे करके आएगा, तो आप जो है उस पर कर सकते हो। और कुछ नहीं करना, बिल्कुल सिंपल है, कुछ भी नहीं करना है। बस आपको मेन चीज के ध्यान ये रखना है कि आपका अगर हैंग ऑन लोगो है तो आपको कैसे आपको जाना है, बस इसका कलर OS हमें सिलेक्ट करना है। ये इसकी सीरीज दी गई है ओप्पो और रियलमी की, क्योंकि इसकी आईडी अभी प्रेजेंट आपके पर।
दूसरी चीज, बैटरी जो है वो कम से कम 30 से 40% के ऊपर होनी चाहिए।
हाँ, बैटरी तो ज्यादा होनी चाहिए, चार्ज ज्यादा होनी चाहिए, 50% तो होनी चाहिए, क्योंकि बड़ी फाइलें होती हैं, ठीक है। तो बैटरी का तो बता ही दिया गया था कि बैटरी आपको सॉफ्टवेयर करना है तो बैटरी आपकी चार्ज होनी चाहिए।
और फाइल साइज, आपका फाइल साइज जो भी होगा, आपका फाइल साइज सपोज 3 GB का है जिप पे, जब इसको आप मेमोरी कार्ड पे पेस्ट करेंगे तो मेमोरी कार्ड आपका कम से कम फिर उस कंडीशन में 16 GB का होना चाहिए।
हाँ, वो 16 GB या 32 GB।
यानी जो आपकी Zip file capacity है, जिप फाइल कैपेसिटी का ट्रिपल होना चाहिए। अगर जिप फाइल 3 GB की है तो मेमोरी कार्ड कम से कम 9 GB का होना चाहिए। 9 GB का आता नहीं है, 8 GB का आता है। 8 GB का मेमोरी कार्ड जब आप देखते हैं तो आपको 7.5 GB use के लिए मिलता है। तो इसलिए मजबूरी आपके सामने ये हो जाएगी कि आपको 16 GB का कार्ड यूज करना पड़ेगा। और कुछ मॉडल्स ऐसे हैं जिनकी फाइल साइज जो है जिप में आप डाउनलोड करेंगे 4.4 GB या 4.8 GB के आसपास की होती है। ऐसी कंडीशन में आपको 32 GB का कार्ड लेना पड़ेगा। उसका मैं आपको कारण बताता हूं, क्योंकि जब आप जिप फाइल OTA file को मेमोरी कार्ड पे डालते हैं और उसके बाद आप फोन को apply update from SD card जब आप करेंगे तो आपका मोबाइल जो है मेमोरी कार्ड के ही अंदर आपकी फाइल को एक्सट्रैक्ट कराता है। तो एक्सट्रैक्ट कराने के बाद ये फाइल जो है ये अपने ट्रिपल साइज में हो जाती है, यानी 4 GB की फाइल 16 GB की हो जाएगी, लगभग 16 GB के आसपास, 14 point something GB की।
हम्म।
फिर वो इंस्टॉल होगी एक्सट्रैक्ट होने के बाद, इंटरनल एक्सट्रैक्ट होगी, आप एक्सट्रैक्ट करके डालोगे तो वो एक्सट्रैक्शन नहीं चलेगा। तो इसलिए जितने जीबी की आपकी फाइल हो आपको उससे ट्रिपल जीबी का मेमोरी कार्ड यूज करना। तो मोबाइल खुद ही उसको डिलीट भी कर देगा, वो खुद के लिए खोलेगा फाइल को और फिर वापस उसको डिलीट कर देगा। तो आप 16 जीबी या 32 जीबी ही इस्तेमाल करेंगे, 8 जीबी का इस्तेमाल नहीं करेंगे। ठीक,
अब अगर किसी को कोई क्वेश्चन हो, कोई डाउट हो, वो अब पूछ सकता है कहाँ पे नहीं समझ में आया, ठीक है।
हाँ सर, मैं ये कह रहा हूँ, जब हैंग ऑन लोगो होगा फोन तभी ये फाइल काम करेगी या और किसी भी कंडीशन में हम यूज कर सकते हैं OTA file?
अब अगर आपको फ़ोन को अपडेट करना है तब भी इस फाइल को आप जो है यूज़ कर सकते हो। फ़ोन को अगर अपडेट करना है, प्रॉब्लम करना है, हैंगिंग की प्रॉब्लम हो रही है, तब भी आप इस फाइल को यूज़ करके फ़ोन को सही कर सकते हो।
और पैटर्न या फिर FRP के केस में हम इसे यूज नहीं कर सकते?
पैटर्न या FRP के केस में इस फाइल को यूज़ नहीं कर पाओगे आप। पैटर्न अगर जब आप रिकवरी मोड पे जाओगे, वहाँ पे अगर इंस्टॉल फ्रॉम स्टोरेज करोगे तो वहाँ पर अगर पैटर्न अगर कोड अगर आ रहा है तो फ़ोन को आप जो है पहले पैटर्न कोड खोलना पड़ेगा, क्योंकि वो फ़ोन जो होते हैं आप उनको रिकवरी मोड पे ले आते हो तो वहाँ पर भी पैटर्न कोड या पासवर्ड मांगता है, ठीक है।
हाँ जी। जी।
तो वो अगर पासवर्ड वहाँ पर अगर लगा हुआ है तो फिर उसको अपडेट नहीं कर पाओगे आप, ठीक। ये मेन समस्या है हैंग ऑन,
ये प्रोसेस सिर्फ आपका दो ही कंडीशन में काम आता है। ये जो प्रोसेस है ये दो कंडीशन में आपका आएगा कि जब आप हैंग ऑन लोगो की पोजीशन पे हो और या फिर जब आप फोन को अपडेट करना चाहें, only update and hang on logo. इसके अलावा इसका अनलॉकिंग से कोई लेना देना नहीं है। अनलॉकिंग के लिए आपको अभी भी UFI या फिर ऑनलाइन का जरूरत पड़ेगा।
जी।
ठीक है। और किसी कोई क्वेश्चन?